Hello and Welcome आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि सम करने के कितने तरीके हो सकते हैं एक्सल में चलिया ये देखते हैं एक बार हो सकता है आपने सम किया हो ठीक है या फिर हो सकता है ना भी किया हो तो एड करने के कितने तरीके हो सकते हैं वो हम आज के इस वीडियो में देखेंगे तो यहाँ पर हम add करेंगे यह जो हिस्ता है न यहीं पर हम add करेंगे इन सब का देखिए यहाँ पर मैं इसे अलग कलर से एक highlight करता हूँ देखिए यह जो है न इन सब का total यहाँ पर चाहिए फिर in sum का total हमको कहा चाहिए in sum का total चाहिए यहाँ पर ठीक है इसी तरीके से line wise हमको sum का total यहाँ पर फिर यहाँ पर line wise चाहिए एक तो यह तरीका है जो generally आप use करते हो is equal to sum करके ठीक है यह बहुत general सा तरीका है है ये सबी blinkingूज़ करते हैं, शहीद आपको पता भी हो इसको वंडár करके इंटर करेंगे तो यह आ जाएगा थी कैए और जैसे यह आ जाएगा तो डबल पलीक करें तो सबस्क्wen आ जाएगा यह तो एक Normal तरीका किया है और दूसरा तरीका उपर वाला सबते उपर वाला यह यह जो है यहां तर यहां तक चलेक कीजिए और एक बार एंटर कर दिए जैसे एंटर करेंगे यहां पर रिजल्ट आ जाएगा आप डबल क्लिक कर देंगे तो सबका आ जाएगा अब इससे भी आसान मेथड बताता हूं वह वह क्या है देख इसी पर क्लिक कर देना जैसे क्लिक करेंगे सारा का सारा टोटल हो करके अपने आप आम आ dobrzy बेज़mbol कर सकते हैं इस तरीके से यहाँ पे और alt के साथ equal to press करना है alt और equal to जैसे alt equal to करेंगे यहाँ पे total होता वह नचर आएगा अगर आप चाहते हैं कि नीचे वाले का भी total आए तो आपको क्या करना है यहाँ पर इसको select करना है ऐसे ठीक है यहाँ तक आ जाईए और फिर यहाँ तक करके और control बटल प्रेस क सामने आ जाएगा I hope कि आपको बात समझ में आई होगी कि कैसे कैसे यह करना है तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो शेयर कीजेगा thank you for watching this video